नमस्कार, मैं तरुण प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं hindustan. पिछले दिनों दुनिया की सबसे बड़ी एडटेक कंपनियों में से एक Byjus को लेकर खबर आई। खबर थी उनके बेंगलुरु ऑफिस को लेकर। उन्होंने एक बड़ा एरिया खाली कर दिया। कर्मचारियों को कहा कि अपने घर से काम करिए या कोई नज़दीकी ऑफिस में जाकर वहां से काम करिए जो Byjus का है। आखिर क्या समस्याएं 2023 में आ गई जिसकी वजह से भारत में स्टार्टअप कंपनियों की स्थिति पर सवालिया निशान और उनके भविष्य को लेकर लगातार सुर्खियां और चर्चाएं बनी हुई हैं। इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे, Byjus की केस स्टडी को समझेंगे, साथ ही जानेंगे कि क्या चैलेंजेस, क्या संभावनाएं स्टार्टअप कंपनियों को सामना करना पड़ रहा है और क्या उनके लिए संभावनाएं बची हैं। सबसे पहले जान लेते हैं वैल्यूएशन, जो स्टार्टअप कंपनियों के लिए सबसे अहम होता है। मान लीजिए आपने एक दुकान खोली, चाय की दुकान, एक छोटे से बाजार में जिसकी आबादी 5000 लोगों की है, और अब आपको उसके लिए पैसा चाहिए। आप लोन लेना नहीं चाहते या आप चाहते हैं कि उसी में किसी एक व्यक्ति को हिस्सेदारी दे दें। फला व्यक्ति राम गया उनके पास और राम के पास उन्होंने कहा कि इस दुकान से हम महीने सालाना इतना रुपए, 100 रुपए, 200 रुपए आपने उनको बताया कि इतना हम कमा सकते हैं। उसी आधार पर आपने कहा कि आप 5% हिस्सेदारी हमारी कंपनी में से ले लीजिए, यानी उस दुकान में 95% हिस्सेदारी आपकी और 5% हिस्सेदारी राम की हो जाएगी। राम ने 5 रुपए आपको दिए और वो 5 रुपए उन्होंने 500 की कीमत पे दिए। ये जो 500 की कीमत आंकी है राम ने, इसी को वैल्यूएशन कहा जाता है बिजनेस के टर्म में। यही वैल्यूएशन जो edtech company, startup company Byju's को लेकर दो एक साल पहले 2022 में इसकी कीमत 22.4 अरब डॉलर आंकी गई थी और वो घटकर 4.5 अरब डॉलर, 5 अरब डॉलर आ गई। आखिर क्यों इतनी गिरावट हुई? क्या है Byjus की असली समस्या, वो जानते हैं और फिर समझेंगे भारत में क्या वाकई स्टार्टअप कंपनियों का गुब्बारा फूट रहा है, क्या समस्याएं आ रही हैं। एक टीचर जो ऑनलाइन वीडियो पढ़ाना शुरू किया और उसके बाद धीरे धीरे उसका वीडियो वायरल होता गया और वो कंपनी बनती है। रविंद्रन बायजूस उसके संस्थापक और एमडी होते हैं और उनकी कंपनी आगे बढ़ चलती है। कोरोना के दौर में जब लोग घरों में थे, बच्चों की पढ़ाई, स्कूल सब बंद हो गए थे और उसके बाद रविंद्रन बायजूस को लगता है कि संभावनाओं का खेल है, यहाँ से हम आगे बढ़ सकते हैं और विस्तार कर सकते हैं। क्योंकि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे तो वीडियो का माध्यम सबसे सुगम, सबसे सरल पहुँच लगा लोगों को और कंपनी विस्तार करने लगी। देखते ही देखते आकाश ट्यूटोरियल को इसने अधिग्रहित भी कर लिया। लेकिन कोविड समाप्त हुआ, बच्चे जब स्कूल लौटे तो समस्याएं वहां से खड़ी हुई। लोग अब सब्सक्रिप्शन मॉडल को छोड़ रहे थे क्योंकि बच्चे धीरे धीरे स्कूल जा रहे थे। कंपनी पर कर्ज का बोझ बढ़ा, कंपनी ने ढेर सारे खर्चे कर दिए। एक तो उन्होंने एक के बाद एक अधिग्रहण किया, दूसरा, उन्होंने वर्क फोर्स यानी काम करने की जो क्षमता थी कर्मचारियों की वो काफ़ी बढ़ा दी। इन सब के अलावा ब्रांडिंग के लिए लियोनेल मेसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, इंडियन क्रिकेट टीम की जर्सी हायर की गई। इस सब के अलावा शाहरुख खान को प्रचार के लिए लिया गया। इस पर कंपनी ने खूब ढेर सारा खर्च किया, लेकिन कमाई अब पहले जितनी नहीं रह गई। यहीं से बायजूस की समस्या खड़ी हुई। धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, पहले छटनी शुरू की, छटनी के बाद उन्होंने ऑफिसेज खाली किए। अभी कंपनी की यह स्थिति है कि पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई जिसमें कहा गया कि पीएफ में यानी अपने कर्मचारियों का जो ईपीएफओ अकाउंट है उसमें 2 से 3 महीने का बकाया है। बहुत बड़ी संख्या से कर्मचारियों की है जिनका पीएफ कंपनी ने अभी तक ट्रांसफर नहीं किया। आखिर क्या वजह है कि भारत में बायजूस जैसी जो दिग्गज कंपनियां हैं वो इस चुनौती का सामना कर रही हैं। 2019 में होता क्या है कि एंजल इन्वेस्टर यानी कि जो छोटे बड़े निवेशक होते हैं वो ढेर सारी कंपनियों पर पैसा लगाते हैं। दुनिया भर के बैंक जो ब्याज दरें घटा चुके थे वो मौका सही देखता है एंजल इन्वेस्टरों को, और वो लगातार एक के बाद एक स्टार्टअप कंपनियों पर पैसा लगाना शुरू कर देते हैं। लेकिन कोविड समय समाप्त होते ही दुनिया भर के बैंक, चाहे वो भारत का रिजर्व बैंक हो या अमेरिका का फेड रिजर्व हो, सबने एक के बाद एक ब्याज दरों को बढ़ाना शुरू किया। महंगाई अपने चरम पर पहुंचने लगी और उसके बाद स्टार्टअप कंपनियों की समस्या भी यहीं से खड़ी हुई। उनके खर्चों में कटौती नहीं हुई, लेकिन फंडिंग को लेकर वो स्थिति नहीं रह गई, वो गोल्डन एरा नहीं रहा जिसके विषय में कहा जाता है 2019 का। और फिर यहीं से समस्या खड़ी हुई। बायजूज एक इकलौता उदाहरण नहीं है। बायजूज के अलावा शेयरचैट, इसके अलावा जोमैटो, इन तमाम कंपनियों की वही स्थिति है। लेकिन अगर ये कहा जाए कि क्या वाकई स्टार्टअप कंपनियों की स्थिति खराब है भारत में या उनके लिए वो माहौल नहीं रह गया, तो एक तरफा बात होगी। जीरोधा एक बहुत बड़ा उदाहरण है। जीरोधा ने बताया कि भारतीय बाजार में अगर आपको बिजनेस करना है तो कैसे करना होगा। आज कंपनी 1 अरब डॉलर यानी कि यूनिकॉर्न है और उसका फायदा अपने जो सेक्टर में सबसे ज़्यादा है। कंपनी फायदे में काम कर रही है। उसने न वर्कफोर्स में कटौती की, ना ही उसने कहीं भी किसी भी प्रकार की छटनी की, और उसका एक बहुत ताज़ा और बड़ा उदाहरण है। लेकिन भारत में स्टार्टअप कंपनियां वो कंपनियां आज मुश्किलों में हैं जिन्होंने पिछले 2 से 3 साल के दौरान बहुत ढेर सारा पैसा खर्च किया, अपने हिसाब से उन्होंने चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया। अब वो सभी मुश्किलों का सामना कर रही हैं। देखना होगा कि इस मुश्किल की घड़ी में स्टार्टअप कंपनियां क्या बाहर निकल पाती हैं या नहीं। भारतीय बाजार संभावना का बाजार तो है, लेकिन यहाँ एक तरह से अगर आप स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट यानी कि अगर रणनीतिक तौर पर कोई कंपनी नहीं उतरती तो उसके लिए मुश्किलें भी खड़ी हो सकती हैं। बायजूज और जीरोधा दो उसके उदाहरण है स्टार्टअप कंपनियों के कि भारतीय बाजार में अगर सर्वाइव करना है तो कैसे करना है। बने रहिए hindustan के साथ। नमस्कार।